नमस्कार, कैसे हैं आप सभी बच्चों? स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारी B.sc part second के लेक्चर्स में, लेक्चर सीरीज़ में, जो कि हमने स्टार्ट की थी यूनिट सेकंड के लिए। आज है हमारा lecture number 6। Last lecture में आपने, जैसा कि आप लोगों ने देखा था, हमने क्या देखे थे, एल-, मोनोहाइड्रिक Alcohols जो थे उनकी प्रॉपर्टीज़ देखी थी, क्या-क्या गुण होते हैं, और उनमें देखी थी कि हाइड्रोजन बॉन्डिंग किस तरीके से उनकी प्रॉपर्टीज़ को प्रभावित करती है। आज हम देखेंगे रासायनिक गुण, यानी कि Alcohols किस किस तरह की रासायनिक अभिक्रियाएँ देते हैं और क्यों देते हैं। तो अब हम, आज हम जो पढ़ेंगे वो क्या होंगी, Alcohols की रासायनिक अभिक्रियाएँ। Alcohols की रासायनिक अभिक्रियाएँ, ठीक है। तो हम देखेंगे Alcohols किस तरह की रिएक्शंस देते हैं। जो Alcohols होते हैं वो दो तरीके की रिएक्शंस देते हैं। दो तरीके की मतलब इनमें ना, जैसे Alcohols क्या होते हैं, आर ओ एच, ये Alcohols होते हैं। तो दो तरीके की रिएक्शन क्यों, एक तो हम ये देखें, एक तो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में बॉन्डिंग है और ये बॉन्ड पोलर होता है, हम जानते हैं, क्योंकि ऑक्सीजन विद्युत ऋणात्मक है। तो एक तरह की रासायनिक अभिक्रियाएँ तो वो होती हैं जिनमें ये वाला बॉन्ड क्लीव होता है, यानी ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का बॉन्ड टूटने की वजह से जो अभिक्रियाएँ होती हैं, एक तो वो होती हैं। दूसरी होती हैं ये बॉन्ड ना टूटकर कार्बन और ऑक्सीजन के बीच का बॉन्ड टूटे। तो जब बॉन्ड भी ब्रेकिंग दो तरीके की है, एक ऑक्सीजन और हाइड्रोजन वाला बॉन्ड टूट रहा है, एक में कार्बन और ऑक्सीजन के मध्य वाला बॉन्ड टूट रहा है, तो रिएक्शंस भी दो तरीके की होंगी ना। तो अलग-अलग टाइप की नेचर, अलग-अलग टाइप की नेचर प्रदर्शित करेंगे तो अलग-अलग टाइप की रिएक्शंस मिलेंगी। तो हम वही देखेंगे कि किस किस तरह की रिएक्शंस होती हैं अल्कोहल के द्वारा। सबसे पहले हम देखेंगे ऐसे रिएक्शंस जिनमें ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच का बॉन्ड क्लीव होता है, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच का बॉन्ड टूटता है। यानी कि अगर ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच का बॉन्ड टूट रहा है तो हमें क्या प्राप्त होगा, हम जानते हैं ये बॉन्ड क्या होता है, पोलर है। पोलर क्यों है, क्योंकि ऑक्सीजन की विद्युत ऋणात्मकता ज़्यादा है, तो ये बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉनों को क्या करेगा, अपनी तरफ खींचेगा। तो ये डेल्टा माइनस और ये क्या होता है, डेल्टा प्लस। फिर क्या होगा, अगर ऑक्सीजन ये जो बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉन्स हैं इनको पूरी तरीके से खींच ले, अपने पास खींच ले, तो हमको क्या मिलेगा, तो हमको मिलेगा आर ओ माइनस और क्या मिलेगा हमें, एच प्लस। यानी कि इस तरीके के जो रिएक्शन होंगे जिनमें ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच का बॉन्ड टूटता है, वहाँ से हमें क्या प्राप्त होता है, H plus. और जो H plus देते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, कहाँ से प्राप्त होता है हमें H plus? Acid देखते हैं भाई, एसिड क्या करते हैं, H plus देने का काम करते हैं। यानी कि जो H plus देते हैं वो क्या होते हैं, जो हाइड्रोजन आयन देते हैं वो होते हैं एसिड। जिसका मतलब ये क्या प्रदर्शित कर रहा है, अल्कोहलों के एसिडिक बिहेवियर को, उनके अम्लीय व्यवहार को प्रदर्शित कर रहा है। यानी कि सबसे पहले हम वो रिएक्शंस देखेंगे जहाँ पर अल्कोहल का अम्लीय व्यवहार प्रदर्शित होता है, यानी कि ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच का बॉन्ड ब्रेक होता है, क्लीवेज होता है। तो हम जो हमारा टॉपिक है वो क्या रहेगा, यहाँ पर टॉपिक रहेगा हमारा, इसे क्या बोलते हैं हम, इसे बोलते हैं हम अल्कोहल की, अल्कोहल की अम्लीय प्रकृति, अल्कोहल की अम्लीय प्रकृति, एसिडिक नेचर ऑफ Alcohols. ये एसिडिक नेचर क्यों होती है? तो अगर आप सभी कहेंगे अगर अल्कोहल H plus देते हैं तो फिर ये तो बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड होने चाहिए। अरे नहीं भाई, H plus देते हैं लेकिन स्ट्रॉन्ग एसिड नहीं है। क्या है ये, बहुत ही दुर्बल, बहुत ही दुर्बल। दुर्बल का मतलब एक हमारे पास है H2O और एक हमारे पास है ROH, तो कौन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, यानी कौन ज़्यादा आसानी से H plus दे देगा? H2O आसानी से H plus दे देगा, जबकि ROH थोड़ा मुश्किल से H plus देगा। यानी कि ये एसिडिक नेचर तो होता है लेकिन बहुत दुर्बल होता है। यानी कि ये जो अल्कोहल हैं अम्लीय ज़रूर होते हैं लेकिन बहुत ज़्यादा दुर्बल अम्लीय होते हैं। इतने दुर्बल अम्ल होते हैं कि H2O की एसिडिटी इनसे ज़्यादा होती है। ठीक है, तो हम देखते हैं क्या होती है अल्कोहल की अम्लीय प्रकृति। तो लिख सकते हैं हम, जिन अभिक्रियाओं में ऑक्सीजन व हाइड्रोजन के बीच के बंध का यानी ROH यानी OH बॉन्ड का क्लीवेज होता है, जिन अभिक्रियाओं में ऑक्सीजन व हाइड्रोजन के मध्य बने बंध का, बंध का क्लीवेज विदलन होता है, इसे ROH की क्या कहते हैं, अम्लीय प्रकृति कहते हैं। अम्लीय प्रकृति, एसिडिक नेचर कहते हैं।
एसिडिक नेचर कहते हैं, क्योंकि H plus मिल रहा है, H plus कौन देते हैं? अम्ल देते हैं, तो ये नेचर कैसी हो गई इसकी? एसिडिक नेचर हो गई। तो इसे हम क्या कहते हैं? अल्कोहलों की अम्लीय प्रवृत्ति यानी कि एसिडिक नेचर कहते हैं। अगर हम देखें, जैसा कि मैंने अभी बताया कि ये बहुत ज़्यादा क्या होते हैं, दुर्बल अम्लीय, अम्लीय नेचर ज़रूर प्रदर्शित कर रहे हैं, लेकिन प्रबल अम्ल ना होकर के क्या होते हैं, बहुत दुर्बल अम्ल होते हैं। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि ये जो Alcohols होते हैं ये क्या होते हैं, अल्कोहल दुर्बल नहीं बल्कि अति दुर्बल अम्ल होते हैं। Alcohols क्या होते हैं, अति दुर्बल अम्ल होते हैं। इतने दुर्बल होते हैं कि पानी की भी अम्लीयता अल्कोहल से ज़्यादा होती है। अगर एसिडिक नेचर देखें, ट्रेंड देखें एसिडिक नेचर का, तो एक हमारे पास है, यहाँ लिख सकते हैं हम, ये इतने दुर्बल अम्ल हैं कि इनकी अम्लीयता, इनकी अम्लीयता जल व एल्काइन, एल्काइन से भी कम होती है। जल तथा एल्काइन से भी कम होती है। अरे सॉरी, एल्काइन नहीं, एल्काइन से तो प्रबल अम्ल होते हैं, लेकिन ये इतने दुर्बल अम्ल है कि इनकी अम्लता किससे कम होती है? जल से कम होती है, यानी कि जल ज़्यादा अम्लीय है इनकी तुलना में। परंतु, परंतु ये एल्काइन, परंतु ये एल्काइन व अमोनिया, एल्काइन लें जिनमें ट्रिपल बॉन्ड होता है और अमोनिया यानी एन एच थ्री जो कि बेस है, तो इनकी तुलना में ये प्रबल अम्लीय होते हैं, परंतु ये एल्काइन व एन एच थ्री से अधिक प्रबल होते हैं, अधिक प्रबल होते हैं। यानी कि अगर मैं ट्रेंड लिखूं तो एच टू ओ ज़्यादा, यानी जल जो है एच ओ एच ये ज़्यादा अम्लीय है आर ओ एच से, और ये जो अल्कोहल है आर ओ एच ये ज़्यादा अम्लीय होते हैं किससे? एल्काइन से, एल्काइन से, और एल्काइन ज़्यादा अम्लीय है किससे? एन एच थ्री से। तो ये क्या है? ये ट्रेंड है अम्लीय प्रकृति का। किसका?
ये क्या है? ये किसको प्रदर्शित कर रहा है? अम्लीय प्रकृति को। जल ज़्यादा प्रबल अम्ल है, अल्कोहल दुर्बल है, फिर ये एल्कीन की तुलना में ज़्यादा प्रबल अम्ल है और NH3 की तुलना में भी ये ज़्यादा प्रबल अम्ल हैं। एक एक्सेप्शन है लेकिन यहाँ पर एक अल्कोहल, सिर्फ एक एक्सेप्शन है। एक्सेप्शन अपवाद क्या है यहाँ पर? एक्सेप्शन है, अपवाद है ये C H three O H methanol, इसको छोड़कर ये सभी पानी से दुर्बल हैं, लेकिन मीथेनॉल क्या है? एक प्रबल अम्ल की तरह व्यवहार करता है। मीथेनॉल की जो अम्लीय प्रवृत्ति है, अम्लीय प्रवृत्ति जल से अधिक होती है, यानी कि इनमें जो प्रबल अम्ल है वो कौन है? सॉरी, अल्कोहल में देखा जाए तो जितने भी अल्कोहल हैं उन सबकी जो अम्लीय प्रवृत्ति है वो जल से कम है, केवल एक को छोड़कर, मीथेनॉल को छोड़कर। केवल एक मीथेनॉल ही एक इकलौता अल्कोहल है जिसकी अम्लीय प्रवृत्ति जल से ज़्यादा है, यानी ऑर्डर क्या हो जाएगा? ऑर्डर ये हो जाएगा C H three O H की ज़्यादा होगी, then H two O और then R O H. R O H मतलब मीथेनॉल को छोड़कर बाकी बचे हुए अल्कोहल। तो ये ट्रेंड रहता है क्योंकि ये एक्सेप्शन है C H three O H, इसकी अम्लीय प्रवृत्ति बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। तो ये तो हमने अलग-अलग तरीके की स्पीसीज़ में देखा, एक जल था, एक अल्कोहल है, एल्काइन है, अमोनिया है, इन सब में कंपेयर किया। अगर हम अल्कोहलों के अंदर ही कंपेयर करें, अल्कोहल भी अलग-अलग तरीके के होते हैं, हमने पढ़ा है कितने सारे अल्कोहल पढ़े थे, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक, इन सब में कंपैरिजन करें तो अम्लीय प्रवृत्ति का ट्रेंड क्या होना चाहिए, यानी कौन ज़्यादा अम्लीय होगा वो देखते हैं। Alcohols कई तरीके के होते हैं, एक प्राइमरी, एक सेकेंडरी और एक टर्शियरी, वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री। तो हमने एक ये ले लिया C S three O H, ये कैसा अल्कोहल है? वन डिग्री, ठीक है। एक ये ले लिया, चलो C S three O H के साथ ही कंपेयर कर लेते हैं। एक है हमारे पास C S three O H, एक ये ले लें हम, पहले प्राइमरी लेंगे C H two O H C S three, एक हमारे पास ये है अल्कोहल, जब दो मिथाइल ग्रुप जुड़े हुए हैं टू डिग्री, और एक हम ले लेते हैं थ्री डिग्री, दिख रहा है ना आपको थ्री डिग्री, यहाँ लिख लेते हैं थ्री डिग्री को। एक हमारे पास ये है, ये मीथेनॉल है, ये कैसा अल्कोहल है हमारा, ये वन डिग्री प्राथमिक है, ये टू डिग्री है। यहाँ से रिएक्शन होगा, H plus निकलेगा, ये OH का बॉन्ड जो है क्लीव होगा, तो क्या बनेगा, C S three O minus बनेगा और क्या बनेगा, H plus बाहर निकलेगा, यही तो बनेगा।
ऐसे लिख दूँ मैं, C S three O minus बनेगा और एच प्लस बाहर निकलेगा। यहाँ से अगर ओ एच बॉन्ड को क्लिप करूँ तो क्या मिलेगा, C S three C H two O minus बनेगा और क्या मिलेगा, एच प्लस मिलेगा। यहाँ से देखूँ तो क्या मिलेगा, C H O minus C S three C S three plus H plus, और यहाँ पर क्या मिलेगा, यहाँ पर प्राप्त होगा सी ओ माइनस और H plus, C S three C S three C S three. अब अगर हम देखें, यहाँ पर देखें तो क्या हो रहा है, मीथेनॉल का तो हम बता ही चुके हैं, एक्सेप्शन है, इसमें सबसे ज़्यादा अम्लीय होता है। इन प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक इन सब में कंपैरिजन करेंगे तो सबसे ज़्यादा एल्को एसिडिक कौन होगा, मीथेनॉल। मीथेनॉल की एसिडिटी सबसे ज़्यादा होती है। देखें तो क्या हुआ, यहाँ पर ओ माइनस चार्ज है, सी एस थ्री जुड़ा हुआ है, ओ माइनस चार्ज है, एच प्लस है, ये क्या कर देता है, बॉन्ड को ज़्यादा पोलर कर देता है, तो इसलिए इसकी एसिडिटी क्या हो जाती है, ज़्यादा हो जाती है, एच प्लस आसानी से निकल जाता है। अब अगर यहाँ पर देखें तो यहाँ पर क्या है, एक मिथाइल ग्रुप जुड़ा हुआ है। क्या जुड़ा हुआ है, कार्बन से एक मिथाइल ग्रुप जुड़ा हुआ है। ये क्या लगाएगा, इंडक्टिव इफेक्ट पड़ा होगा, दो तरह का होता है, एक प्लस आई होता है और एक माइनस आई। प्लस आई में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन दान करता है, यानी दूसरे पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बढ़ाता है, और माइनस आई में क्या करता है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को अपनी तरफ खींचता है। तो यहाँ पर कौन सा इफेक्ट लगेगा, प्लस आई। यहाँ पर एक कार्बन पर प्लस आई लग रहा है, तो ये क्या करेगा, ऑक्सीजन का ये जो चार्ज है इसको क्या करेगा, और ज़्यादा बढ़ाएगा, इंटेंसिफाई करेगा नेगेटिव चार्ज को। और ऑक्सीजन पर जितना ज़्यादा नेगेटिव चार्ज बढ़ेगा तो क्या होगा, ये जो बॉन्ड होगा ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का उतना ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, फिर वो आसानी से नहीं टूटेगा। तो इसका मतलब जितने ज़्यादा प्लस आई ग्रुप होंगे, जितना ज़्यादा प्लस आई ग्रुप होगा, एसिडिक करेक्टर उतना ही कम होगा। तो हम कह सकते हैं, कह सकते हैं क्या, हम जानते हैं, ये एक जनरल बात है, एसिडिटी इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है किसके, प्लस आई प्रभाव के, यानी कि प्लस आई प्रभाव ज़्यादा होगा तो एसिडिटी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। सभी जानते होंगे, ये तो सभी ने पढ़ा होगा ट्वेल्थ में, ट्वेल्थ में पढ़ते आ रहे हैं, ट्वेल्थ से पढ़ते आ रहे हैं कि एसिडिटी जो होती है वो प्लस आई इफेक्ट के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी कि जितने ज़्यादा प्लस आई ग्रुप होंगे एसिडिटी उतनी ही कम हो जाएगी, क्योंकि किसी भी तरह के चार्ज का बढ़ना, इंटेंसिफाई होना इस स्पीसीज को डी स्टेबलाइज करता है। तो ये जो स्पीसीज बनेगी इस पर क्या होगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ रही है, तो ये क्या हो जाएगा, डी स्टेबलाइज हो जाएगा, है ना। तो ये यानी कि ये बनेगा, डी स्टेबलाइज हो जाएगा। अगर ये स्पीसीज बनी और ये डी स्टेबलाइज है, यानी कि स्थायी नहीं है, तो फिर ऐसी स्पीसीज क्यों बनेगी जो स्थायी नहीं है। कोई भी रिएक्शन तब होता है जब हमको कुछ स्थायी प्रोडक्ट मिले, और जब कुछ ऐसा मिलेगा जो स्थायी नहीं है तो फिर वो रिएक्शन क्यों होगा, वो बॉन्ड क्यों टूटेगा। मुश्किल से टूटेगा, अगर हम तोड़ेंगे तो सब कुछ हो सकता है, टूट भी सकता है, लेकिन मुश्किल से टूटेगा, आसानी से H plus ion नहीं देगा। तो यहाँ पर देखें, यहाँ तो एक मिथाइल था, यहाँ पर तो दो दो मिथाइल है। अब ये दो दो मिथाइल प्लस आई इफ़ेक्ट लगा रहे हैं तो क्या होगा, यहाँ पर तो नेगेटिव चार्ज और भी ज़्यादा होगा, यानी ये वाला बॉन्ड तो और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनेगा, आसानी से H plus नहीं देगा। और यहाँ पर देखें तो यहाँ पर तो प्लस आई इफ़ेक्ट सबसे ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पर तो तीन तीन मिथाइल ग्रुप लगे हुए हैं जो कि प्लस आई इफ़ेक्ट लगा रहे हैं, यानी कि ये वाला बॉन्ड ऑक्सीजन और हाइड्रोजन वाला तो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा, ये तो और भी मुश्किल से टूटेगा। तो हम क्या कह सकते हैं, अगर हम अल्कोहलों में आपस में कंपेयर करें तो एसिडिटी का ट्रेंड क्या होगा, सबसे ज़्यादा किसकी होगी, मीथेनॉल की, फिर वन डिग्री अल्कोहल ज़्यादा एसिडिक होंगे, फिर टू डिग्री और थ्री डिग्री सबसे कम। किसकी वजह से, मिथाइल ग्रुप के प्लस आई इफेक्ट की वजह से। तो एसिडिटी का क्रम क्या होगा, अम्लीयता का क्रम क्या होगा, अम्लीयता का क्रम होगा, ये क्या है, अम्लीयता का क्रम, ऑर्डर ऑफ एसिडिटी है Alcohols के बीच में अलग अलग तरीके के। तो सबसे ज़्यादा एसिडिक कौन होगा, मीथेनॉल सबसे ज़्यादा एसिडिक है, उसके बाद वन डिग्री अल्कोहल एसिडिक होंगे, टू डिग्री और थ्री डिग्री देखा जाए तो बिल्कुल भी एसिडिक नहीं होंगे, इनका एसिडिक करेक्टर सबसे कम होगा, क्योंकि इसमें तीन तीन मिथाइल ग्रुप लगे हैं जो कि क्या लगा रहे हैं, प्लस आई इफेक्ट लगाते हैं, जिससे इसकी एसिडिटी जो होती है वो कम हो जाती है, क्योंकि एसिडिटी जो है प्लस आई इफेक्ट के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, और जो एसिडिटी होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है किसके, माइनस आई इफेक्ट के। यानी कि अगर हम अल्कोहल से कुछ ऐसा समूह जोड़ दें जो माइनस आई इफेक्ट लगाए, जैसे फॉर एग्जांपल ये है, एक मेरे पास है सी एस थ्री ओ, हाँ ये ले लो, एक है मेरे पास C S three O H और एक है मेरे पास C F three O H. तो कौन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, ये ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि ये वाला जो ग्रुप है अब प्लस आई नहीं लगाएगा, अब क्या लगाएगा, ये माइनस आई लगाएगा, यानी कि ये जो नेगेटिव चार्ज आएगा ऑक्सीजन पर, ये बनेगा H plus, ये बनेगा नेगेटिव और H plus. तो क्या करेगा, ये जो ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज होगा इसको क्या करेगा, अपनी तरफ खींचेगा, यानी कि ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज कम हो जाए, यानी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होगी। अगर ऑक्सीजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होगी तो ऑक्सीजन भी कहीं से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी खींचेगा, कहाँ से खींचेगा, हाइड्रोजन से खींचेगा। और जब हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी खींच लेगा तो हाइड्रोजन पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बचेगी नहीं और हाइड्रोजन अलग हो जाएगा टूट के, किसके रूप में, एच प्लस के रूप में, क्योंकि उसका इलेक्ट्रॉन किसने खींच लिया, ऑक्सीजन ने। ऑक्सीजन से कौन खींच रहा है, माइनस आई इफेक्ट। तो जब माइनस आई इफेक्ट वाले ग्रुप जुड़े हुए होंगे तो एसिडिटी बढ़ती है, और जब प्लस आई इफेक्ट वाले ग्रुप जुड़े हुए होंगे तो एसिडिटी घटती है। प्लस आई वाले क्या करेंगे, ऑक्सीजन क्या करता है, हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी खींचता है, क्यों, क्योंकि वो विद्युत ऋणात्मक है, उसको ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी चाहिए। लेकिन अगर हम ऑक्सीजन से प्लस आई इफेक्ट वाले ग्रुप जोड़ दें जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऑक्सीजन पर बढ़ा रहे हो, तो फिर उसको क्या ज़रूरत पड़ेगी कि वो हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी खींचे। जब उसे खुद ही मिथाइल ग्रुप से आराम बहुत सारे इलेक्ट्रॉन मिल रहे हैं तो फिर वो हाइड्रोजन से क्यों खींचेगा।
यानी कि हाइड्रोजन का बॉन्ड क्यों टूटेगा, यानी वो तो पोलर होगा ही नहीं और H plus निकलेगा ही नहीं। तो वही तो हमने बताया कि एसिडिटी जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है प्लस आई इफेक्ट के। अगर ऐसे ग्रुप लगे होंगे जो ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज को बढ़ाएंगे, अगर इस तरीके के ग्रुप होंगे, ग्रुप होंगे और ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज को बढ़ाएंगे तो फिर क्या होगा, ये खींचेगा ही नहीं एच हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन, और हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन खींचेगा नहीं तो H plus अलग होगा नहीं, है ना। तो इसका मतलब एसिडिक करेक्टर भी शो नहीं होगा। तो एसिडिटी जो होती है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी कि क्या इसीलिए ये हमें ऑर्डर मिलता है। सबसे ज़्यादा C S three O H का एसिडिक करेक्टर, उसके बाद वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री। अच्छा ठीक है, ये तो हमने बताया कि Alcohols के अंदर एसिडिक करेक्टर भी होता है, भले ही बहुत माइल्ड हो, बहुत दुर्बल हो, लेकिन होता तो है। लेकिन अब हमारे कहने से तो कुछ भी नहीं होता ना। अब केमिस्ट्री है, केमिस्ट्री में जब तक रिएक्शन करके हम किसी चीज़ को क्या कहते हैं प्रूव ना कर दें तब तक हम मानते ही नहीं, हम मानते ही नहीं कि ये हुआ। तो ऐसे कौन से केमिकल रिएक्शन हैं जिनके आधार पर, या ऐसे कौन सी अभिक्रियाएं होंगी जिनके आधार पर हम ये शो कर सकें कि हाँ भाई अल्कोहल में एसिडिक प्रवृत्ति होती है, हल्का सा एसिडिक लक्षण होता है। तो देखते हैं वो कौन सी अभिक्रियाएं हैं जिनके, जिनको करने से इस बात की पुष्टि हो जाती है कि अल्कोहल में माइल्ड एसिडिक करेक्टर होता है, यानी कि बहुत दुर्बल अम्लीय व्यवहार प्रदर्शित करते हैं अल्कोहल। देखते हैं वो कौन सी अभिक्रियाएं हैं। ये तो आप सभी को समझ में आ गया होगा, I think आप लोगों ने नोट डाउन भी कर लिया होगा, नहीं किया तो अभी कर लें। तो देखते हैं वो कौन सी अभिक्रियाएं हैं जिससे अल्कोहल के अम्लीय व्यवहार की पुष्टि होती है। यहाँ पर हम क्या चेक कर रहे हैं, हम देख रहे हैं अल्कोहल के अम्लीय व्यवहार की पुष्टि। तो जो सबसे पहला रिएक्शन करते हैं वो है धातुओं के साथ अभिक्रिया। कैसे धातु? सक्रिय धातुओं के साथ अभिक्रिया। सबसे पहले क्या है? सक्रिय धातुओं के साथ अभिक्रिया। सक्रिय धातु क्या होते हैं, दिख रहा होगा आपको।
इसके नीचे नहीं जाना भाई। हम किसकी बात कर रहे हैं? सक्रिय धातुओं से अभिक्रिया के साथ बात कर रहे हैं। जो अल्कोहल होते हैं उनको जब सक्रिय धातु, सक्रिय धातु जैसे कि हमारी सोडियम है, पोटेशियम है, ये क्या करती हैं, सक्रिय धातु होती हैं, तुरंत इलेक्ट्रॉन त्याग करके एन ए प्लस बनाती हैं, एल के प्लस बनाती हैं। तो यहाँ पर लिख सकते हैं कि अल्कोहल क्या करते हैं, अल्कोहल सक्रिय धातुओं जैसे सोडियम, पोटेशियम आदि के साथ, आदि के साथ अभिक्रिया कर, आदि के साथ अभिक्रिया कर एल्कोक्साइड, एल्कोक्साइड आयन या बोल रहे हैं एल्कोक्साइड बनाते हैं। क्या बनाते हैं? एल्कोक्साइड बनाते हैं। क्या है इसका मतलब? मान लो हमारे पास ये है आर ओ एच और हमारे पास है सोडियम धातु है, कोई हमने सक्रिय धातु लेना है, सोडियम पोटेशियम कोई सा भी ले सकते हो, तो हमने क्या लिया है, सोडियम लिया है और है हमारे पास एल्कोहल। तो क्या होता है, एक कॉमन रिएक्शन है ये। अभी हम किसके बारे में पढ़ रहे हैं, अल्कोहल के अम्लीय प्रकृति की जांच कर रहे हैं। तो जो अम्ल होते हैं, एसिड होते हैं, जब उनकी रिएक्शन धातु से कराई जाती है, वो भी कैसे, सक्रिय धातु से कराई जाती है, तो ये हमेशा क्या रिलीज़ करते हैं, हाइड्रोजन गैस को रिलीज़ करते हैं। क्या रिलीज़ करते हैं? जब किसी अम्ल की अभिक्रिया सक्रिय धातु से कराई जाती है तो अम्ल क्या करते हैं, अम्ल हाइड्रोजन गैस को रिलीज़ करते हैं, हाइड्रोजन गैस बाहर निकालते हैं। वही रिएक्शन यहाँ पर होगा। ये अम्लीय व्यवहार अगर प्रदर्शित करते हैं तो ये, ये वाली रिएक्शन देनी चाहिए। ये जो रिएक्शन है, अगर हमें जानना है कि अल्कोहल में अम्लीय प्रवृत्ति है या नहीं, तो इस तरह की रिएक्शन इसमें होनी चाहिए। तो देखते हैं क्या होती है या नहीं। तो जब हमने देखा अल्कोहल को किसी सक्रिय धातु के साथ अभिक्रिया कराई, रिएक्शन के में गर्म किया, तो हमने देखा कि रिएक्शन से क्या होता है, एच टू गैस बाहर निकलती है, यानी कि यहाँ पर हाइड्रोजन का इवोल्यूशन होता है। तो क्या होगा, इसका मतलब ये वाली रिएक्शन यहाँ पर होती है। तो मैं ये मिटा दूँ, लिख ली होगी आप सभी ने। तो क्या होगा, अल्कोहल जब सक्रिय धातु से क्रिया करेगा तो यहाँ पर भी क्या निकलती है, एच टू गैस निकलती है। इसका मतलब अल्कोहल अम्लीय व्यवहार प्रदर्शित कर रहे हैं। एच टू गैस निकली तो ये तो एक एच देगा, तो हम यहाँ पर बैलेंस कर लो भाई, एक एच देगा। बहुत से बच्चे होते हैं ये बोलेंगे कि मैडम ने तो आर ओ एच लिखा है और ये तो केवल एच प्लस निकलनी चाहिए, एच टू कहाँ से निकल रही है। इतनी भी नॉलेज नहीं होती कि हम खुद ही बैलेंस कर लें इक्वेशन को। ठीक है, बैलेंस कर लो। दो हमने अल्कोहल के मॉलिक्यूल लिए तो दो ही सोडियम के मॉलिक्यूल लिए, एक H plus एक अल्कोहल से मिलेगी और दो अल्कोहल हैं तो दो अल्कोहल से दो H plus मिलेंगी और दोनों आपस में रिएक्ट करके क्या बना लेंगी, H2 बना लेंगी। बचेगा क्या, बचेगा आर ओ, कितने, टू।
H plus निकल गया तो बचा क्या? आर ओ माइनस, और इसको कौन स्टेबलाइज करेगा? एन ए प्लस। तो ये क्या बन गया? यही तो है, इसी को तो बोलते हैं हम एल्कोक्साइड। क्या है ये? एल्कोऑक्साइड। जैसे पढ़ा होगा ना आपने, कई सारे रिएक्शंस में देखते हैं हम सोडियम इथॉक्साइड, मिथॉक्साइड। जैसे हमने एग्जाम आर ओ एच की जगह ये ले लिया C two H five O H, ethyl alcohol ले लिया। जब इसकी रिएक्शन सोडियम के साथ कराई तो क्या बनेगा? तो बनेगा हमारे पास two C two H five O N A, O minus N A plus. क्या है ये? ये है सोडियम इथॉक्साइड। क्या है? सोडियम इथॉक्साइड बोलते हैं ना इसे। कई रिएक्शंस में आपने देखा होगा सोडियम इथॉक्साइड को। और बाहर क्या निकलेगी? एच टू गैस। तो इसका मतलब एल्कोक्साइड की फॉर्मेशन हो रही है। एल्कोक्साइड का बनना ये दर्शाता है कि जो हमारे Alcohols हैं वो अम्लीय प्रवृत्ति प्रदर्शित कर रहे हैं, क्योंकि जो अम्ल होते हैं वही सक्रिय धातुओं के साथ अभिक्रिया कर अल्कोहल, वो सॉरी एच टू गैस बाहर निकालते हैं। ठीक है, तो इसका मतलब यहाँ पर एच टू गैस भी बाहर निकल रही है और एल्कोक्साइड की फॉर्मेशन भी हो रही है। तो इसका मतलब H plus बाहर निकला है और H plus बाहर निकला है, तो इसका मतलब ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का बॉन्ड टूटा है, और ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का बॉन्ड टूटा है, H plus बाहर निकला है, तो इसका मतलब अम्लीय प्रवृत्ति प्रदर्शित करते हैं। तो ये एक तो ये रिएक्शन है सक्रिय धातुओं से अभिक्रिया। अच्छा, बहुत से लोग क्या करते हैं, अल्कोहल ली, इसकी रिएक्शन NaOH से करा देते हैं। NaOH वो भी कैसा? एक्वस, जलीय विलयन। तो मैं आपको बता दूं, पहले करा के देख लेते हैं क्या बनेगा। अगर मैं NaOH से रिएक्शन कराऊंगी तो क्या होगा, हम अम्लीय प्रवृत्ति के बारे में पढ़ रहे हैं, यहाँ से क्या होगा, H plus निकलेगा, तो क्या बनेगा, R O minus N A plus तो बनेगा ही। यहाँ से क्या बनेगा, N A plus O H minus, तो ओ एच माइनस क्या कर लेगा, H plus ले लेगा और क्या बना लेगा, H two O, H two O बना लेगा ना। और जस्ट अभी इससे पहले मैंने तुमको बताया है कि अल्कोहल जो होते हैं वो एच टू ओ की तुलना में क्या होते हैं, दुर्बल अम्लीय होते हैं। यानी कि अगर एच टू ओ बना तो ये क्या करेगा, ये तो अम्लीय है, किसकी तुलना में, अल्कोहल की तुलना में अम्लीय है, तो ये तो तुरंत H plus त्याग देगा, और H plus त्याग देगा तो ये कौन ले लेगा, आर माइनस जो क्या कर लेगा, H plus ले लेगा और क्या बना लेगा, आर ओ एच बना लेगा, यानी वापस यही बना लेगा। क्यों बना लेगा, क्योंकि जो जल है वो ज़्यादा अम्लीय है अल्कोहल की तुलना में, और अगर ज़्यादा अम्लीय है तो H plus जल्दी आसानी से देगा, और H plus को कौन ले लेगा, आर ओ माइनस वापस से क्या बना लेगा, अल्कोहल बना लेगा। यानी कि जो हमारे अल्कोहल हैं वो जलीय NaOH KOH के साथ रिएक्शन नहीं करते हैं, तो ये रिएक्शन नहीं होगी, केवल एक को छोड़कर। कौन, सिर्फ एक के साथ हो सकती है, अभी मैंने जस्ट बताया, वही एक अल्कोहल जो जल से भी ज़्यादा अम्लीय है, कौन है, C S three O H, क्योंकि ये जल से भी ज़्यादा अम्लीय है तो यह जल एच, ये क्या करेगा, ये ज़्यादा अम्लीय है तो अगर जल से एच प्लस ले भी लिया तो तुरंत त्याग देगा, क्योंकि ये ज़्यादा अम्लीय है, तो ये ये वाला जो रिएक्शन है इसके साथ हो जाएगा। तो केवल मीथेनॉल इसका एक्सेप्शन है, मीथेनॉल के साथ ये रिएक्शन हो जाएगी, मीथेनॉल रिएक्ट करता है, बाकी और कोई भी अल्कोहल एक्वस NaOH और KOH के साथ रिएक्ट नहीं करता। तो हम यहाँ लिख लेते हैं ये रिएक्शन नहीं होगी, तो लिख लेते हैं कि अल्कोहल नोट डाल के, अल्कोहल क्या करते हैं, alcohol, alcohol aqueous NaOH और KOH के साथ, के साथ अभिक्रिया नहीं करते हैं, केवल किसको छोड़कर, केवल C S three O H को छोड़कर, यानी कि C S three O H reaction कर लेता है, बाकी और कोई भी alcohol aqueous N A O H K O H के साथ रिएक्शन नहीं करेगा, क्योंकि जो जल बनेगा वो ज़्यादा अम्लीय होता है, इसलिए ये इस तरह की रिएक्शंस नहीं होती हैं। ठीक है, तो ये बता दिया। तो एक रिएक्शन तो ये थी हमारी सक्रिय धातुओं के साथ अभिक्रिया। क्या और कोई रिएक्शन है जिससे हमें अम्लीय प्रवृत्ति का पता चले? हाँ, एक रिएक्शन और करा सकते हैं हम। कौन सी रिएक्शन है देखते हैं। दूसरी जो रिएक्शन लेंगे वो है अल्कोहल की, अल्कोहल की ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक के साथ क्रिया, अभिकर्मक के साथ अभिक्रिया। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक जब हमने रिएक्शंस किए थे वहाँ भी हम देख चुके हैं क्या होते हैं, आर एम जी एक्स, और उसमें मैंने बताया था मेटल और ये कार्बन के बीच का ये जो बॉन्ड होता है पोलर होता है। क्यों पोलर है? क्योंकि कार्बन जो है विद्युत ऋणात्मक ज़्यादा है और मेटल जो है वो विद्युत ऋणात्मक कम होते हैं, यानी कि ये विद्युत मेटल क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति रखते हैं, तो क्या होंगे, विद्युत धनात्मक होते हैं, ना कि विद्युत ऋणात्मक। तो कार्बन क्या है, ज़्यादा विद्युत ऋणात्मक है मेटल की तुलना में, तो ये बॉन्ड जो है पोलर हो जाता है, इस पर डेल्टा पॉजिटिव और इस पर डेल्टा नेगेटिव, इसकी विद्युत ऋणात्मकता ज़्यादा है तो बॉन्डिंग के इलेक्ट्रॉनों को अपनी तरफ खींचता है, यानी कि ये क्या करेगा, अपने इलेक्ट्रॉन लेकर अलग हो जाएगा। तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, आर माइनस, और क्या मिलेगा, एम जी प्लस। यहाँ से आर माइनस निकल रहा है तो माइनस क्या लेना चाहेगा, प्लस को लेना चाहेगा, यानी कि जब मैं इसकी रिएक्शन आर ओ एच से कराऊंगी जब मैं इसकी रिएक्शन आर ओ एच से कराऊंगी तो क्या होगा, ये बॉन्ड भी पोलर है, पोलर होने की वजह से माइनस क्या लेगा, प्लस को ले लेगा और क्या बना लेगा, ये बना लेगा। मान लो इसको अलग करने के लिए मैंने आर प्राइम से प्रदर्शित कर दिया, किससे प्रदर्शित कर दिया, आर प्राइम। ये अलग कार्बन ग्रुप है और ये एक अलग एल्काइल ग्रुप है, है ना। तो क्या बनेगा, आर, यहाँ से तो आर माइनस निकलेगा और आर माइनस क्या ले लेगा, एच प्लस ले लेगा। तो क्या बनेगा, आर प्राइम एच, हाइड्रोकार्बन बन गए। क्या बन गया ये, ये बन गया हाइड्रोकार्बन बन गया। और क्या बनेगा, जो बचा क्या, आर ओ माइनस बचा, ये किसके साथ जुड़ जाएगा, एम जी प्लस एक्स के साथ, यानी ये क्या बना लेगा, R O M G X बना लेगा। तो इस तरह के अगर हाइड्रोकार्बन बन रहे हैं, जब ग्रिन्यार अभिकर्मक के साथ अल्कोहल की रिएक्शन कराई जाती है और अगर हाइड्रोकार्बन बन रहे हैं तो ये प्रदर्शित करते हैं कि अल्कोहल जो है वो अम्लीय प्रवृत्ति प्रदर्शित करते हैं, यानी कि उनके अंदर अम्लीय प्रकृति पाई जाती है, ये दुर्बल अम्लीय होते हैं, ठीक है। तो ये कुछ रिएक्शंस थे जो ये कंफर्म करते हैं कि Alcohols जो हैं वो माइल्ड एसिडिक होते हैं, अम्लीय प्रवृत्ति प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। अब हम कुछ रिएक्शंस देख लेते हैं कि अम्लीय प्रवृत्ति की वजह से कौन-कौन से रिएक्शंस हैं अल्कोहल में जो पॉसिबल होते हैं, जो अम्लीय प्रवृत्ति की वजह से होते हैं। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, आप लोगों ने कई बार पढ़ा होगा, सुना भी होगा उसका नाम, नाम भी सुना होगा उसका, जिसे बोलते हैं हम एस्टरीकरण, एस्टरीफिकेशन। एस्टरीफिकेशन मतलब एस्टर की फॉर्मेशन, एस्टर का बनना। एस्टर का बनना ये बात प्रदर्शित करता है, एस्टर तभी फॉर्म होंगे जब अल्कोहल अम्लीय प्रवृत्ति को प्रदर्शित करते हैं। तो एस्टर, ये रिएक्शंस तो बहुत फेमस है, सबने बहुत अच्छे से पढ़ रखी होगी, पढ़ी है ना। क्या होती है, क्या होता है इस रिएक्शन में, जब कौन होते हैं, जब कार्बोक्सिलिक अम्ल किसकी उपस्थिति में, सांद्र H two S O four या एच सी एल की उपस्थिति में किससे अभिक्रिया करते हैं, अल्कोहल से अभिक्रिया करते हैं, तो किसका निर्माण होता है, एस्टर का निर्माण होता है। इसी अभिक्रिया को क्या कहते हैं, इस अभिक्रिया को एस्टरीकरण कहते हैं। ये जो रिएक्शन हो रही है इसी रिएक्शन को क्या कहते हैं? इसी रिएक्शन को कहते हैं एस्टरीकरण, एस्टरीफिकेशन। यहाँ पर किसका फॉर्मेशन हो रहा है? एस्टर का फॉर्मेशन हो रहा है। यानी कि मैं ये रिएक्शन लिखूं, कार्बोक्सिलिक अम्ल क्या होते हैं? सी ओ ओ एच, और इसकी किसी रिएक्शन करा दूं अल्कोहल से, आर ओ एच से, या मैं ऐसे लिखूं आर प्राइम, किसकी प्रेजेंस में? H two S O four ले लिए, concentrate H two S O four या कंसंट्रेट एच सी एल। अच्छा, किसी के दिमाग में ये नहीं आया, ये खुद भी तो एसिड है और ये भी एसिडिक बिहेवियर शो कर रहा है, तो फिर हमको और एसिड लेने की ज़रूरत क्यों पड़ी? हमने concentrate H two S O four और एच सी एल क्यों लिया है? तो कोई बता सकता है इसका रीज़न? पढ़ा होगा आप सभी ने, ट्वेल्थ में पढ़ाते हैं कि क्यों हम H two S O four लेते हैं। मैं बता देती हूँ अगर नहीं पढ़ा है या भूल गए हैं तो क्या होता है, ये जो एस्टरीकरण की अभिक्रिया होती है ये रिवर्सिबल होती है। रिवर्सिबल मतलब एस्टर का फॉर्मेशन भी हो सकता है और एस्टर से वापस किसका, अल्कोहल और एसिड का निर्माण भी हो सकता है, यानी कि रिवर्सिबल है, दोनों डायरेक्शंस में होती है। तो अगर हम चाहते हैं कि हमारी रिएक्शन सिर्फ आगे की डायरेक्शन में हो, फॉरवर्ड डायरेक्शन में हो, तो हमको क्या लेना पड़ता है, एक प्रबल अम्ल लेना पड़ता है। कब, इसीलिए हमने यहाँ पर क्या लिया है, कॉन्सेंट्रेट एच सी एल या concentrate H two S O four लिया है। क्यों लिया है? ताकि हमारा रिएक्शन आगे की डायरेक्शन में ज़्यादा हो और बैकवर्ड डायरेक्शन में कम हो, यानी कि हमें क्या मिले, एस्टर की फॉर्मेशन ज़्यादा हो, प्रोडक्ट में क्या मिले, एस्टर ज़्यादा प्राप्त हो, उसका जल अपघटन नहीं हो। रिवर्स क्या होगा, जल अपघटन, फॉरवर्ड क्या होगा, एस्टरीकरण, एस्टर बनना। तो हम चाहते हैं कि एस्टर ज़्यादा बने, रिवर्स रिएक्शन यानी जल अपघटन ना हो, इसीलिए हम क्या लेते हैं, concentrate H two S O four लेते हैं। तो क्या बनेगा, तो क्या बनेगा यहाँ से, क्या होता है, एच टू ओ बाहर निकल जाता है यहाँ से और क्या बन जाता है, R C O O R prime plus H two O, और इसे ही हम क्या कहते हैं, ये क्या बन गया हमारा, एस्टर। क्या बन गया, एस्टर बन गया। ठीक है, तो ये क्या है, एस्टरीकरण की अभिक्रिया है। तो अगर हम इसका मैकेनिज्म देखें, क्रियाविधि देखें कैसे होती है ये रिएक्शन, तो हमारे पास क्या है, R C O O H है। ठीक है, किस क्या ले रहे हैं हम, concentrate H two S O four ले रहे हैं, एसिड ले रहे हैं, जो कि इससे भी ज़्यादा प्रबल अम्ल है। ये तो क्या है, एसिटिक एसिड है, सॉरी एसिटिक एसिड नहीं, ये कोई कार्बोक्सिलिक अम्ल है। मान लो हमने ये ले लिया, या कॉमन लेकर चलते हैं, कोई सा भी अम्ल ले सकते हैं, एसिटिक हो सकता है, प्रोपियोनिक हो सकता है। ठीक है, तो क्या है ये concentrate H two S O four H C L है, ये ज़्यादा अम्लीय है इसकी तुलना में, तो ये क्या करेगा, यहाँ ऑक्सीजन पर लोन पेयर है, इस ऑक्सीजन पर भी क्या है, लोन पेयर है, तो ये लोन पेयर क्या ले लेगा, H plus को ले लेगा। जैसे ही H plus को लेगा तो ये क्या बन जाएगा, सी ओ ओ एच, ऑक्सीजन ने तीन बॉन्ड बनाए तो इस पर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज, और ये क्या है हमारे पास, ओ एच, ठीक है, पॉजिटिव चार्ज बना, अनस्टेबल हो गया। तो अब क्या चाहेगा, पॉजिटिव चार्ज को हटाना चाहेगा, तो हटाने के लिए क्या करेगा, ये बॉन्ड जो है टूटेगा और कहाँ पर जाएगा, ऑक्सीजन पर जाएगा, तभी तो पॉजिटिव चार्ज हटेगा। लेकिन जैसे ही ये बॉन्ड टूटेगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा, आएगा कि नहीं आएगा? तो क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज आए यहाँ पर, उससे पहले ही कौन अटैक कर देता है, हमारे पास ये है एल्कोहल, तो क्या कर देगा, एल्कोहल में ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है, ये कार्बन पर अटैक कर देंगे और ये बॉन्ड कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। यानी कि कार्बोकैटायन बने उससे पहले ही कौन अटैक कर देता है, एल्कोहल अटैक कर देता है। बहुत फास्ट रिएक्शंस होती हैं ये, कार्बोकैटायन फॉर्मेशन हो ही नहीं पाती है। तो क्या होगा, जैसे ये बॉन्ड ऊपर जाएगा एल्कोहल यहाँ पर अटैक कर देगा, कार्बन पर इलेक्ट्रॉनों की कमी होगी तो ये अटैक कर देगा, क्या बनेगा हमारे पास, दिख रहा है, तो ये बन जाएगा आर ओ एच, यहाँ पर भी हमारे पास ओ एच और ये बना एच और ये आर. अब ये तीन बॉन्ड बन गए, अब ये पॉजिटिव हो गया, ठीक है। तो अब यहाँ पर दोबारा आगे क्या रिएक्शन होगी, ये पॉजिटिव है तो क्या होगा, अब ये कोशिश करेगा पॉजिटिव चार्ज को हटाना, यानी ये बॉन्ड यहाँ जाएगा तो ये H plus को बाहर निकालेगा, H plus को बाहर निकालेगा। अब हम जानते हैं H plus को बाहर निकालेगा तो यहाँ पर दो दो ओ एच ग्रुप हैं और दोनों ओ एच ग्रुप क्या गए और लोन पेयर हैं, तो इनमें से कोई एक ओ एच ग्रुप इस H plus को ले लेगा, लेकिन कौन सा, कौन सा, या तो दो ओ एच ग्रुप हैं, तो हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा ओ एच ग्रुप इलेक्ट्रॉनों को लेगा, इलेक्ट्रो ये सॉरी H plus को लेगा। तो बहुत आसान है भाई, यहाँ पर अगर हम देखें ये वाला जो बॉन्ड था, ये बॉन्ड टूटा तभी तो अल्कोहल ने यहाँ अटैक किया। ये हम दिखा एक एक स्टेप में रहे हैं, स्लोली स्लोली दिखा रहे हैं, लेकिन जब ये केमिकल रिएक्शन होती है एक्चुअल में तो इतना टाइम नहीं होता जितना हम दिखा रहे हैं, ये तो फटाक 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 रिएक्शन हो जाती है। यानी कि जैसे ओ एच प्लस बना, ये बॉन्ड ऊपर जाएगा, अल्कोहल यहाँ आएगा और ये तुरंत एच प्लस त्याग देगा, तो ये रिएक्शन एक साथ होती हैं। तो क्या होगा, जैसे ही अल्कोहल यहाँ पर अटैक करेगा, जब ये बॉन्ड ऊपर जा रहा होगा, तो जब जिस टाइम पर अल्कोहल यहाँ पर अटैक करता है तो ये बॉन्ड पूरी तरह से नहीं टूटा होता है, यानी कि टूट धीरे धीरे टूटता है। अल्कोहल पहले जुड़ जाएगा और यहाँ से ये पॉजिटिव चार्ज होने की वजह से ये H plus पहले त्याग देगा और ये बॉन्ड जो है वो धीरे धीरे टूटेगा। तो अगर हम देखें ये बॉन्ड अभी भी टूट रहा है, यानी कि ये वाला ऑक्सीजन क्या है, एक बॉन्ड पहले से इधर बना हुआ है, एक हाइड्रोजन के साथ बना हुआ है। अगर मैं इसे भी मान लूँ ये धीरे धीरे टूट रहा है बॉन्ड, तो तीसरा बॉन्ड और H plus और जुड़ जाएगा तो चार बॉन्ड। क्या ऑक्सीजन कभी चार बॉन्ड बनाता है क्या, पॉसिबल है क्या? नहीं। तो ये बॉन्ड क्या होता है, यहाँ पर ये पहले ये ऑक्सीजन के साथ क्या बना हुआ था, डबल बॉन्ड बना हुआ था, वो क्या हो रहा है, धीरे धीरे टूट रहा है, यानी पूरी तरह से टूट नहीं पाया। हालांकि हम इसे दिखाते नहीं है क्योंकि हम यही मानते हैं टूट चुका है, लेकिन पूरी तरह से नहीं टूट पाया है। तो पूरी तरह से नहीं टूट पाया और ऑक्सीजन चार बॉन्ड तो बना नहीं सकता, तो ये वाला OH तो लेगा नहीं H plus, तो कौन ले लेगा, ये वाला ओ एच एच प्लस को ले लेगा। तो क्या बनेगा हमारे पास? हमारे पास बनेगा आर ओ एच, ये बन गया ओ आर, और एक है हमारे पास ओ एच टू प्लस। अब इस ऑक्सीजन ने तीन बॉन्ड बना लिए, ओ एच टू प्लस बन गया, अनस्टेबल है, तो क्या होगा, इस ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है, ये लोन पेयर नीचे आएंगे और एच टू हमारा बाहर निकल जाएगा, और क्या बनेगा हमारे पास, हमारे पास बनेगा R bond C double bond O O R, और यहाँ पर अभी भी एच प्लस जुड़ा हुआ है, ठीक है। आगे क्या होगा, यहाँ से क्या बाहर निकल जाएगा, एच टू ओ बाहर निकल गया, माइनस एच टू ओ। आगे क्या होगा, यहाँ से एच प्लस निकल जाएगा और हमें मिल जाएगा R C O O R, यानी कि ये क्या बन गया हमारा, एस्टर बन गया। और इसी रिएक्शन को हम क्या कहते हैं, इसी रिएक्शन को हम कहते हैं एस्टरीफिकेशन, एस्टरीकरण। तो इस तरीके से एस्टरीकरण की अभिक्रिया होती है और एस्टर का निर्माण होता है। नोट कर लीजिए, कर लिया नोट, कर लिया होगा। तो एस्टर का निर्माण अगर हमें करना है, एक तो ये रिएक्शन यूज होती है जिसमें कार्बोक्सिलिक अम्ल और concentrate H two S O four या एच सी एल के साथ हम अल्कोहल की रिएक्शन कराते हैं और एस्टर बनता है। इसके अलावा एक और रिएक्शन है जिसमें एस्टर का निर्माण होता है, देखते हैं कौन सी है। एक तो हमने एस्टरीकरण पढ़ी, इसी तरह से एक और रिएक्शन है, एक और रिएक्शन है जिसे बोलते हैं हम एसलीकरण। क्या बोलते हैं हम? एसलीकरण, एसलीकरण, एसाइलेशन। इसमें क्या होता है, ये रिएक्शन होती है जब अल्कोहल की अभिक्रिया किससे कराई जाती है, एसिड हैलाइड या एनहाइड्राइड। जब अल्कोहल की अभिक्रिया एसिड हैलाइड या एनहाइड्राइड से कराई जाती है, कराई जाती है तो एस्टर का निर्माण होता है। तो किसका निर्माण होता है? एस्टर का निर्माण होता है।
इसका मतलब एसिड क्लोराइड क्या होते हैं? एसिड क्लोराइड जिनमें R C O C L ये ग्रुप होता है, प्लस हमारे पास क्या रहेंगे? आर ओ एच। तो ये क्या बना लेगा? ये बना लेगा R C O O R prime plus H C L. Acid जो होगा वो क्या हो जाएगा? बाहर निकल जाएगा, यानी क्या बन गया हमारा? एस्टर बन गया, है ना। इसके अलावा एसिड एनहाइड्राइड भी सेम रिएक्शन देते हैं। एसिड एनहाइड्राइड क्या होते हैं? ये है ऑक्सीजन से एक और सी ओ ओ आर ग्रुप जुड़ा हो, ये क्या होते हैं? एनहाइड्राइड। जब इसकी रिएक्शन हम अल्कोहल से कराते हैं तो यहाँ पर भी हमें क्या प्राप्त होता है? यहाँ पर भी हमको एस्टर प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है? एस्टर प्राप्त होता है और एक हमको एसिड मिलता है। जैसे यहाँ पर एक एस्टर बना और एक एसिड बना, ऐसे यहाँ पर भी एक एस्टर बनेगा और एक एसिड बनेगा। तो एक तो बनेगा R C O R prime ester बनेगा और दूसरा क्या बनेगा? दूसरा बनेगा R C O O H, एक एस्टर और एक एसिड। तो ये रिएक्शंस होती हैं। मैकेनिज्म लिखाने की ज़रूरत है क्या? मैकेनिज्म बिल्कुल वैसे ही होगी जैसे अभी हमने की थी, तो मैकेनिज्म लिखाने की ज़रूरत नहीं है। हम जानते हैं क्या होगा, कर सकते हैं ना आप मैकेनिज्म, इतनी सारी मैकेनिज्म करा दी, अब ये तो बहुत आसान है। क्या है, हम जानते हैं ये क्या है, सी ओ ग्रुप है, ठीक है, ये डेल्टा नेगेटिव और ये डेल्टा पॉजिटिव है। ऑक्सीजन के पास क्या है, लोन पेयर, यहाँ अटैक करेगा। जैसे देख लेते हैं मैकेनिज्म, पता नहीं आप लोग कर भी पाओगे या नहीं। ये ले लिया, ऐसे लिख दूँ मैं, ऑक्सीजन के पास क्या है, लोन पेयर, लोन पेयर यहाँ अटैक करेंगे क्योंकि डेल्टा माइनस है, डेल्टा प्लस है, तो ये बॉन्ड ऊपर जाएगा, वापस नीचे आएगा और क्लोरीन क्या हो जाएगा, बाहर। यानी कि पहले तो ऊपर जाएगा, ओ माइनस बनाएगा, फिर माइनस चार्ज वापस नीचे आएगा और क्लोरीन को क्या कर देगा, बाहर कर देगा। तो क्या बनेगा हमारे पास, हमारे पास बनेगा R C O O R और यहाँ पर एच जुड़ा हुआ है प्लस, यहाँ से क्या हो जाएगा, माइनस एच प्लस हो जाएगा और क्या बन जाएगा ये R C O O R prime बन जाएगा, एस्टर बन गया। सेम रिएक्शन यहाँ होगी, ऐसी रिएक्शन यहाँ होगी। तो इसका मैकेनिज्म आप लोगों के लिए, इसका मैकेनिज्म आप करेंगे, ठीक है। एसिड एनहाइड्राइड, जैसे यहाँ रिएक्शन हुई है, ऑक्सीजन के लोन पेयर कहाँ अटैक करेंगे, किसी भी एक सीओ ग्रुप पर, दोनों तरफ सेम है, इस पर भी अटैक कर सकते हैं और इस पर भी अटैक कर सकते हैं, क्योंकि अभी मैंने आर ग्रुप को क्लासीफाई स्पेसिफाई नहीं किया है कि आर ग्रुप कौन सा कौन सा है। जब अगर मैं आर ग्रुप की जगह लिख देती एक तरफ इथाइल मिथाइल, तो हम डिसाइड करते कौन से सीओ पर अटैक करेगा। अभी तो दोनों तरफ आर ग्रुप है, तो इसका मतलब दोनों सीओ ग्रुप सेम है, तो किसी भी एक सीओ ग्रुप पर अटैक करेगा, बॉन्ड ऊपर जाएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा, नेगेटिव चार्ज वापस आएगा और ये बॉन्ड टूट जाएगा। तो क्या बन जाएगा, एक तो बन जाएगा एस्टर और एक क्या बन जाएगा आर सी ओ माइनस। तो फिर यहाँ से जो एच प्लस निकलेगा उसको कौन ले लेगा, एसिड ले लेगा। तो ये मैकेनिज्म आप लोगों के लिए, इसे आप कीजिएगा होमवर्क में, ठीक है। तो अगले लेक्चर में हम देखते हैं कुछ और रिएक्शंस अल्कोहल की। अभी के लिए thank you.